हाँ, तो डीपर शोवेल तो कल हमने देख लिया था और आज हम फिर से थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं इसके ऊपर। तो जैसा कि कल हमने देखा था कि डीपर शोवेल क्या करता है कि हमारा क्राउडिंग फोर्स वो है ना जनरेट कर, मतलब वो लगाता है, ठीक है, क्राउडिंग फोर्स लगाता है। क्राउडिंग मतलब पुशिंग होता है। और ये जो हमारा शोवेल होता है, हमने कल कहा था कि इसको एज ए बेलचा समझिए, ठीक है, ये बेलचा की तरह होता है। बेलचा को क्या करते हैं हम लोग, पुश करते हैं, पुश करके उस, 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 उसके अंदर मटेरियल को उठाते हैं, उसके बाद फेंक देते हैं, ठीक है। और बैकहो को क्या बोला था, उसे कुदाल की तरह समझने के लिए, ठीक है। कुदाल क्या करता है कि हम उसका मुँह रहता है, हम ही लोग की तरफ रहता है मुँह उसका, उससे हम क्या करते हैं कि पुल करवाते हैं, ठीक है। एक, एक, एक जगह कुदाल को मारते हैं और फिर उसे खींचते हैं, ठीक है, उसे हम खींचते हैं और खींच के लेके आते हैं। तो उसमें पुलिंग फोर्स होता है। इसमें क्या, कौन सा फोर्स है, इसमें पुशिंग फोर्स है। पुशिंग को हम लोग क्या बोलते हैं, क्राउडिंग बोलते हैं, ठीक है। तो क्राउडिंग फोर्स यहाँ पर हमारा deeper shovel, hydraulic deeper shovel है ये, और हाइड्रोलिक डीपर शोवेल कौन सा फोर्स लगाता है, क्राउडिंग फोर्स लगाता है, ठीक है। क्राउडिंग मतलब पुशिंग फोर्स, तो पुशिंग फोर्स लगा के ये काम, ये अपना काम है ना करता है, ठीक है। तो इसके सारे पार्ट्स के बारे में हमने देख लिया था। फोर स्ट्रोक डीजल इंजन होता है, इसमें एक रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, कंट्रोल वाल्व होता है, ठीक है, जिसके, जिसके थ्रू प्रेशर, प्रेशर को हर जगह, हर जगह दिया जाता है जहाँ जहाँ भी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो इसमें ये हमारा बकेट था, ठीक है, बकेट से अटैच्ड है डीपर स्टिक, ठीक है, डीपर बोलते हैं बकेट को, और बकेट से अटैच्ड है स्टिक, तो उसे हम लोग बोलते हैं डीपर स्टिक, ठीक है। उसके बाद बूम था, सिलेंडर लगे हुए थे, हाइड्रोलिक सिलेंडर सब में, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक स्विंग मोटर होता है, हाइड्रोलिक स्विंग मोटर, जिसके कारण ये 360 डिग्री घूमता है, टर्न टेबल होता है, ठीक है, 360 डिग्री ये घूमता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या देखा था हमने, फिर देखा था कि यहाँ पर एक ट्रैवल ट्रैक मोटर रहता है, ठीक है, हाइड्रोलिक मोटर रहता है, यहाँ भी एक मोटर रहता है और उस साइड भी एक मोटर रहता है, तो दो मोटर हो गया यहाँ हाइड्रोलिक मोटर, ठीक है, और एक हाइड्रोलिक मोटर हो गया यहाँ स्विंग करने के लिए, ठीक है। तो तीन हाइड्रोलिक मोटर हो गए इसमें, और फोर स्ट्रोक डीजल इंजन और हमारा दो पंप हो गया इसमें, रेसिप्रोकेटिंग नेचर का पंप, ठीक है, तो ये वाला हो गया। और साथ ही साथ बैको का भी देख लेते हैं क्योंकि उसका वीडियो देखने वाले हैं अभी हम लोग, ठीक है। तो इसके बारे में हमने, हमने देखा था कि इसमें कौन सा फोर्स ये, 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 ये कौन सा फोर्स लगाता है, ये पुल, पुल करता है, ठीक है, तो उसको ड्रैग, ड्रैग, ड्रैग या पुल करता है, ठीक है। ड्रैग या पुल का मतलब सेम हुआ, ड्रैग मतलब खींचना, पुल मतलब खींचना, ठीक है। ये, ये खींचता है, दूर में बकेट को पटकता है और खींचता है, ठीक है, कुदाल, कुदाल की तरह काम करता है।
ये दोनों ही केस में काम कर सकता है, फ्लोर के नीचे भी बैठकर काम कर सकता है और बेंच के ऊपर भी बैठकर काम कर सकता है। अभी इस केस में क्या कर रहा है, ये बेंच के ऊपर बैठा हुआ है और अपना काम कर रहा है। ठीक है, तो हम दोनों ही केस देखेंगे वीडियो में कि कैसे वो बेंच, अ, फ्लोर में भी बैठकर काम कर सकता है और बेंच के ऊपर भी बैठकर काम किस तरीके से कर सकता है। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। ठीक है, ठीक है, तो इस केस में क्या हो रहा है, ये बेंच के फ्लोर पर बैठा हुआ है और काम कर रहा है। ठीक है, ये हमारा एक बैकहो शॉवेल है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसका, इसका जो बकेट है वो इक्विपमेंट की तरफ है और हम इसे कुदाल की तरह दूर में फेंकते हैं और इसे अभी देख रहे हैं कि टॉप सॉइल हम उठा रहे हैं। ठीक है, ये हमारा एलुवियल सॉइल में काम कर रहा है, दैट इज टॉप सॉइल में काम यहाँ पे चल रहा है। ठीक है, और साइड लोडिंग हो रही है। ठीक है, ये कंप्लीट होते ही डंपर यहाँ से निकल गया। ठीक है, ये देखिए दूर में जाके ये बकेट को मारता है और उसे खींचता है। ठीक है, खींचता है, दैट इज पुल करता है। पुल मतलब ड्रैग फोर्स लगा रहा है यहाँ पे। ठीक है, ड्रैग फोर्स लगा के ये अपना काम कर रहा है। ठीक है, ये देखिए लोड को उठाए हुए है और मशीन आइडल हो चुकी है। ठीक है, इसी कंडीशन को आइडलिंग बोलते हैं कि इसके पास कोई भी डंपर नहीं है तो मशीन आइडल हो चुकी है। ठीक है, ये बकेट में लेकर खड़ा है, डंपर का इंतजार कर रहा है। ये, ये वाला, ये देखिए कैबिन के अंदर का, ठीक है, ये कभी, कैबिन के अंदर का सीन है। और जैसा कि आप, आप लोगों को बताया गया था कि, अ, कंट्रोल वाल्व होता है और कंट्रोल वाल्व क्या करता है कि जहाँ भी रिक्वायर्ड होता है हाइड्रोलिक प्रेशर वहाँ पर वो हाइड्रोलिक प्रेशर भेजता है। ठीक है, तो उसी लीवर को एडजस्ट करके जहाँ जहाँ भी रिक्वायरमेंट होगा बकेट में, डिपर स्टिक में, बूम में, वहाँ वहाँ वो भेजेगा। ठीक है, स्विंग मोटर में स्विंग करने के समय देखिए वो लीवर को मूव करके प्रेशर को, अ, हाइड्रोलिक को जहाँ भी भेजेगा वो वहाँ पे जाके काम करेगा। ये आपका साइड लोडिंग हो रहा है यहाँ। ठीक है, टॉप सॉइल में साइड लोडिंग हो रहा है, डंपर को भरा जा रहा है। ठीक है, दूर में देखिए बकेट को मारता है और उससे ड्रैग करता है, दैट इज पुल करता है, पुल करके इसे पुल करता है, होइस्ट करता है, उसके बाद स्विंग करता है, स्विंग करके लोड को डिस्चार्ज कर देता है। ठीक है, फर्स्ट में क्या किया इसने, बकेट को भरा by dragging force, then pull किया उसको। ठीक है, पुल किया, ड्रैग फोर्स से वो अप, अपने बकेट को भरता है, फिर क्या करता है, होइस्ट करता है, फिर स्विंग करता है, फिर डिस्चार्ज कर देता है। ये देखिए ये, ये भी क्या कर रहा है, ये भी क्या कर रहा है, पुल फोर्स से बकेट को भरेगा। ठीक है, कुदाल की तरह काम करता है। ठीक है, सेम एज कुदाल।
ये अपना प्लेटफॉर्म टाइप से बना के रखा है यहाँ पे, ठीक है, प्लेटफॉर्म की तरह यहाँ पर ये अपना बना के रखा है, ताकि ये अच्छी तरीके से लोडिंग कर सके, इफिशिएंटली लोडिंग कर सके, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो डंपर आएगा, डंपर का हाइट सॉवेल का हाइट से अगर ये नीचे में रहेगा, प्लेटफॉर्म नहीं बनाएगा तो इसे लोड करने में असुविधा भी होगी, ठीक है, क्योंकि वो उस, उस, उसे डंपर का पूरा बॉडी डाला उसे दिखेगा नहीं, इफिशिएंटली फिलअप नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो प्लेटफॉर्म बना के रखा है यहाँ पर और आसानी से बेंच हाइट को भी रीच कर पा रहा है, ठीक है। तो सभी चीज़ें आप लोग, आप लोगों ने यहाँ पे देख ली, ठीक है। स्विंग किस किस तरीके से कर रहा है, बकेट को किस तरीके से भर रहा है, होस्टिंग मतलब उठाना, उठाता है किस तरीके से, पुल करके भरता है, इसीलिए इसका नाम बैकहो शोवेल है, ठीक है। फिर से देखिए अब इसका कार्यक्रम शुरू हो गया है, पुल करके अपना बकेट को भरता है, ठीक है, फिर बकेट को उठाता है, डेट is hoisting, फिर क्या करता है, स्विंग करता है, ठीक है, स्विंग किया और अपना जो मटेरियल था उसे डिस्चार्ज कर दिया, ठीक है। Back to the cutting point, फिर से कटिंग पॉइंट के पास आ जाता है, ठीक है, ठीक है। तो ये इसका साइकिल था, साइकिल भी आपने देख लिया अच्छी तरीके से, और बहुत सारी सॉवेल्स यहाँ पे लगी हैं, सारी ही बैकहो सॉवेल है, ठीक है। लग रहा है जैसा कि स्टार्ट हो रहा है माइंस, तो टॉप सॉइल में ज़्यादा से ज़्यादा कटाई में लगा दिया, क्योंकि टॉप सॉइल जल्द से जल्द हटेगा, उसके बाद फिर ब्लास्टिंग, ड्रिलिंग एंड ब्लास्टिंग किया जाएगा, फिर जल्द से जल्द हम लोग मिनरल के पास पहुंचेंगे, ठीक है। तो ये आप लोगों ने अच्छी तरीके से देखा, ये क्या था इस केस में कि बेंच फ्लोर पर बैकहो काम कर रहा था और ये बेंच टॉप पर भी काम कर सकता है, ठीक है। वो, वो वाला वीडियो भी हम अच्छी तरीके से देखेंगे। और एक चीज़ आप लोगों ने यहाँ नोट किया, किया कि नहीं पता नहीं, यहाँ एक डोजर था, देखिए डोजर, डोजर का काम आप यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पर जैसा, जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है कि टॉप सॉइल है जो कि थोड़ा स्टिकी होता है, ठीक है, स्टिकी होता है। जब इस पे डंपर्स आते हैं तो उसका चक्का रोल करने लगता है, ठीक है, round and round round and round roll करने लगता है, स्लिपेज होता है उसका। तो इसी कारण से आप देख रहे हैं यहाँ अलग तरह की मिट्टी है, ठीक है, मिट्टी मिट्टी बोल, बोल रहा हूँ यहाँ मैं, ये सेल है, ठीक है, सेल है, <clears throat> अलग तरह की सेल है यहाँ पे, <clears throat> अलग तरह तरह का मटेरियल डंप किया गया यहाँ पर, किस लिए किस लिए डंप किया गया, ताकि यहाँ पर स्लिपेज ज़्यादा ना हो। यहाँ पर क्या किया गया हुआ कि सेल ला के यहाँ पर डंप किया गया है। फिर डोजर क्या करा, अपने चेन से उसे चेन करके फ्रेगमेंट्स को, ग्रेन साइज को उसका छोटा छोटा करता रहा, ठीक है, ताकि जो टायर हो उसका वियर एंड टीयर ना हो, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे आसानी से, ये हमारा सेल है और ये हमारा एलुवियम सॉइल है, ठीक है, एलुवियम सॉइल है यहाँ, <clears throat> और ये सेल ला के यहाँ पर डिपॉजिट कर, यहाँ पर डंप कर दिया गया, उस पर चेनिंग कर दिया जा रहा ताकि अच्छी तरीके से डंपर्स वहाँ जाके लग सके वहाँ पे और जल्दी जल्दी ट्रांसपोर्ट हो सके, ठीक है, ताकि किसी किसी तरह का प्रॉब्लम ना आए ट्रांसपोर्टेशन। ठीक है, तो डोजर का काम क्या होता है, हमारा जो बेंच फेस होता है उसे स्मूथ बनाना, ठीक है, ता, ताकि हमारा जो डंपर्स है उसको चलने में वहाँ पर परेशानी ना हो। ठीक है, तो इसके बारे में आप लोगों ने सब कुछ ही देख लिया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कि बेंच बेंच के ऊपर बैठ के किस तरीके से बैकहो काम करता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वीडियो। ठीक है, तो इसमें क्या है कि बैकहो बैकहो शोवेल ही है और ये बेंच के फ्लोर के ऊपर बैठा हुआ है और देखिए कोयला लोडिंग कर रहा है। ठीक है, डंपर पर कोयला लोडिंग कर रहा है, बेंच फ्लोर पे आराम से बैठा हुआ है और कोयला लोडिंग आराम से, देखिए नीचे की तरफ से ये कोयला लोडिंग कर रहा है। ठीक है, ब्लास्टेड कोल है नीचे में। ठीक है, ये ये ऊपर से कर रहा है कोयला लोडिंग, तो ये भी अगेन साइड लोडिंग है, लेकिन वही ये अगर बेंच फ्लोर पे होता डंपर तो ये फ्रंट लोडिंग हो जाती। ठीक है, लेकिन ये सेम बेंच पे है तो ये साइड लोडिंग हो रही है। ठीक है, साइड लोडिंग होने के बाद क्या कर रहा है, ये कोयला को पुश कर दे रहा है। ठीक है, पुश कर दे रहा है क्योंकि ये क्रशर दूर में है और पब्लिक रोडवेज को यूज करते हुए डंपर जाएगी तो गिर ना जाए कुछ भी, तो इसलिए इसको पुश कर दिया जा रहा है। बेस्ट होता है इस पर तिरपाल लाद दिया जाता, वो बेस्ट होता। ठीक है, तिरपाल दे दिया जाता, क्या होता है डस्ट का पोल्यूशन भी नहीं होता, ज़्यादा अमाउंट ऑफ कोल भी लोड हो पाता है इस पर। ठीक है, तो पुश कर रहा है ये, तो ये इस तरीके से पुश करके इसने क्या किया, अपना साइकिल टाइम को पूरा कर लिया, प्लस डंपर को भी फिलअप कर दिया अच्छे तरीके से। ठीक है, तो आपने दोनों ही लोडिंग देख लिया। ठीक है, बेंच फ्लोर पे किस तरीके से बैठ के बैकहो शोवेल काम करता है, बेंच फ्लोर के ऊपर किस तरीके से काम करता है। ठीक है, तो दोनों ही प्रोसेसेस आपने अच्छी तरीके से देख लिया। ठीक है, ठीक है, चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट हम देखते हैं क्या हाइड्रोलिक डीपर शोवेल को थोड़ा सा देख लेते हैं। ठीक है, किस तरीके से वर्किंग मैकेनिज्म है उसका वीडियो के माध्यम से देखते हैं। ठीक है, ठीक है, तो देखिए ये हमारा है हाइड्रोलिक डीपर शोवेल। ठीक है, इसका वर्किंग वर्किंग मैकेनिज्म अच्छी तरीके से देखिएगा। ये बकेट में लोड लिए हुए खड़ा है। ठीक है, इसके पास डंपर जा रहा है, डंपर जाके प्रॉपर जगह में लग जाएगा। सारे सिलेंडर वगैरह इसके इसके देख लीजिए। ये भी बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का होता है। देखिए सिलेंडर इसका पीछे की तरफ जा रहा है और बकेट बॉटम डिस्चार्ज करती है। ठीक है, हर जगह दो दो सिलेंडर है इसमें। देखिए क्राउडिंग नेचर से क्या कर रहा है, ये लोड को फिल कर रहा है। ठीक है, लोड को भर रहा है।
लोड को भर के क्या किया, हॉइस्ट किया, हॉइस्ट करके स्विंग किया और डिस्चार्जिंग पॉइंट पे जाके डंपर पर बॉटम डिस्चार्ज कर दिया। देखिए किस तरह का सिलेंडर पीछे जा रहा है, ठीक है। फिर स्विंग करके चला गया और फिर अपना लोडिंग पोजीशन पे लोड करना शुरू कर दिया, ठीक है। हाइट भी देखिए अच्छी, अच्छा खासा हाइट है शोवेल का विथ रिस्पेक्ट टू डंपर, अच्छी तरीके से ऑपरेटर को दिख रहा है यहाँ पर और अच्छी तरीके से वो भर पाएगा डंपर को एफिशिएंटली एंड फास्टली, ठीक है। फिर स्विंग किया, डिस्चार्जिंग पॉइंट पर जाके डिस्चार्ज कर दिया, बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का है, सिलेंडर ऑपरेट होकर डिस्चार्ज कर दिया। ये सिर्फ फ्लोर पर बैठ के काम करता है, ठीक है, ये बेंच के ऊपर बैठ के काम नहीं कर सकता। बैकहो क्या था कि दोनों फ्लोर पर भी और बेंच के ऊपर भी बैठ के काम कर रहा था। ये सिर्फ फ्लोर पर बैठ के काम कर, आ, काम कर सकता है और ये सिर्फ अभी, अभी ये क्या कर रहा था, साइड लोडिंग कर रहा था, ठीक है, साइड लोडिंग कर रहा था। और ये सिर्फ साइड लोडिंग या बैक लोडिंग कर सकता है, फ्रंट लोडिंग पॉसिबल नहीं है क्योंकि फ्रंट में क्या होगा कि हाई वॉल रहेगा, ठीक है। फ्रंट में आप देख सकते हैं, फ्रंट में, फ्रंट में देखिए ये हाई वॉल है, ठीक है, ये, ये हाई वॉल, हाई वॉल बना हुआ है, तो डंपर कहाँ पर खड़ा रहेगा, ठीक है, डंपर खड़ा नहीं रह सकता आगे में, आगे की तरफ, तो फ्रंट लोडिंग इसमें पॉसिबल नहीं, इसमें पॉसिबल है हमारा साइड लोडिंग और इस बैक में खड़ा रहेगा तो बैक लोडिंग पॉसिबल है, ठीक है, साइड लोडिंग और बैक लोडिंग, ठीक है। तो अभी क्या है, इसके पास डंपर नहीं है, इसका मतलब ये आइडियल कंडीशन में आ गया है, ठीक है, ये आइडियल कंडीशन में है और आइडियल कंडीशन कभी नहीं होने देना। हमेशा क्या है कि यहाँ पर डंपर एक ना एक डंपर यहाँ पर खड़ा रहे, ठीक है, हमेशा ऐसा हो कि जैसे ही डंपर यहाँ से निकल रहा है, ठीक है, डंपर यहाँ से निकल रहा है, दूसरा डंपर आके लग जाए, ठीक है। इसीलिए इस क्या करते हैं हम लोग कि फील्ड में कभी भी होता है तो दो डंपर लगा के रखते हैं, ठीक है, दो डंपर लगा के रखते हैं, साइड बाय साइड लगा के रखते हैं, उल्टा करके लगा के रखेगा, ठीक है। ये हमारा फॉरवर्ड डायरेक्शन का पोजीशन रहेगा, दो डंपर लगा के रहे, रहेगा यहाँ पर, और जैसे ही ये, ये यहाँ से निकलेगा लोडिंग देना शुरू करेगा, या फिर साइड बाय साइड लगा के रखेगा, एक इस साइड में लगा के रखेगा, एक इस साइड में लगा के रखेगा, ठीक है। तो ऑलवेज दो डंपर का स्पेसिंग बना के रखेंगे और दो डंपर हमेशा लगा रहेगा वहां पे, ठीक है, ताकि वो तुरंत आके लोडिंग करना शुरू कर दे, थोड़ा सा भी समय बर्बाद ना हो, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से भी आपने सारी चीजें समझ ली डीपर शोवेल के बारे में कि ये क्राउडिंग नेचर का होता है। इसका बकेट भी देखिए अपोजिट टू the equipment है, तो ये क्राउडिंग ही कर सकता है, ठीक है। बेलचा जैसा इसका शेप है, तो बेलचा क्या करेगा, क्राउडिंग नेचर का फोर्स लगाता है, मतलब पुशिंग नेचर का फोर्स लगाता है, और पुश करके ये हॉइस्ट करता है, हॉइस्ट करके स्विंग करता है, स्विंग करके डंपर पर डिस्चार्ज करता है, फिर back to the loading, loading point अपना, ठीक है। तो ये इसका टाइम साइकिल है, ठीक है, तो इसके बारे में हमने सब कुछ ही देख लिया है। ठीक है, बाकी इसके जो मशीन, जो इसका पार्ट्स है क्रॉलर माउंटेड के बारे में हमने सो अच्छी तरीके से पढ़ा, इसमें भी फोर स्ट्रोक डीजल इंजन होगा। ठीक है, बाकी के मैकेनिज्म हम इसमें देख चुके हैं। ठीक है, तो वीडियो ये खत्म ही है, तो ये फिर से लोड लोड कर लिया है, तो ठीक है, नेक्स्ट पार्ट के इसका हम क्वेश्चन की तरफ चलेंगे या फिर जो टॉपिक्स बची हुई इसके इसके रिगार्डिंग उससे हम देखेंगे। ठीक है, वीडियो को एंड करते हैं। तो इसमें क्या क्या है, ठीक है, इसमें क्या क्या होता है, इसमें first of all no hydraulic, ठीक है, नो हाइड्रोलिक, कोई हाइड्रोलिक का यूज नहीं है। ठीक है, इसमें हाइड्रोलिक का यूज कहाँ पे होगा, इसमें हाइड्रोलिक का यूज होगा आपका सिर्फ ट्रैक में। ठीक है, ट्रैक में यूज होगा और जब ये स्विंग करेगा तब होगा। ठीक है, जब ये स्विंग करेगा तब होगा और ट्रैक में होगा। नो हाइड्रोलिक यूज्ड इन कहाँ पे, एक second, no hydraulic in, ink change करते हैं, इन बूम। ठीक है, बूम में कोई हाइड्रोलिक नहीं है, बकेट में कोई हाइड्रोलिक नहीं है। ठीक है, बकेट में कोई हाइड्रोलिक नहीं है। नेक्स्ट कहाँ पे नहीं है, तो हमारा डीपर स्टिक में भी कोई हाइड्रोलिक नहीं है, डीपर स्टिक। ठीक है, सब किस तरह से ऑपरेट हो रहे हैं, सब रोप से ऑपरेट हो रहे हैं। ठीक है, सारे ही रोप से। देखिए यहाँ पर रोप है, बूम को कंट्रोल करने के लिए यहाँ से रोप है, और जो उसको उठाने का काम है, होस्टिंग का काम किससे हो रहा है, ये होस्ट रोप से हो रहा है, ये सेकंड वाला रोप। उसका जो बकेट जो होता है वो होता है हमारा बॉटम डिस्चार्जिंग टाइप का, वो रोप आता है इधर से निकल के कहीं से आता है। ठीक है, तो तीन रोप हमारा होता है। ठीक है, तीन रोप होता है। हम अच्छी तरीके से तीनों ही रोप को अच्छी तरीके से देख भी लेंगे, विजुअलाइज भी कर लेंगे, वीडियो के माध्यम से उसे समझ भी लेंगे। ठीक है, सब कुछ अच्छी तरीके से कर लेंगे। ठीक है, हाँ, तो हम इसका पार्ट्स को थोड़ा सा देख लेते हैं। ठीक है, इसके हम पार्ट्स को थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए इसमें कौन कौन सा पार्ट्स है। इसमें ये बूम को संभालने के लिए, ठीक है, ये जो बूम है इसको बूम को संभालने के लिए यहाँ पर बूम केबल है। ठीक है, बूम का केबल है, बूम केबल, ठीक है, बूम को संभालता है। ठीक है, पकड़ के रखा है, देख रहे हैं आप यहाँ पे कि बूम को पकड़ के रखा है। ठीक है, नेक्स्ट, ये आपको लेवल डायग्राम भी मिल जाएगी। ठीक है, चिंता की कोई बात नहीं, लेवल डायग्राम भी आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो बूम केबल हो गया। नेक्स्ट कौन सा केबल है, नेक्स्ट केबल है हमारा होइस्ट केबल। ठीक है, होइस्ट का मतलब कल ही आप लोगों को बताया गया था कि होइस्ट का मतलब होता है उठाना। ठीक है, ये हमारा हो गया होइस्ट केबल, होइस्ट केबल।
ठीक है, ये हो गया हमारा हॉइस्ट केबल। और हॉइस्ट केबल का काम क्या होता है, उठाना। तो ये केबल यहाँ से होके बूम पुल्ली, ठीक है, ये हमारा पुल्ली है, ये जो हमारा पुल्ली है इसे हम बोलते हैं बूम पुल्ली। कौन सा पुल्ली बोलते हैं, boom pulley, B double O M boom, boom में लगा हुआ है, ठीक है, इसे हम बोलते हैं बूम पुल्ली, बूम पुल्ली। तो बूम पुल्ली के थ्रू क्या होता है कि ये जो हमारा हॉइस्ट रोप है, जो हमारा उठाना लोअर डाउन और अप करने का काम करता है। ये जो बकेट है ये ऊपर जाएगा या फिर नीचे आएगा, ये किसका काम है, ये हॉइस्ट रोप का काम है, ठीक है। ये हॉइस्ट रोप है, इसका पुल्ली का थ्रू ये इसको पकड़े हुए रहता है, ठीक है, ये इसको पकड़े हुए हैं। तो अब क्या होगा, जिस तरह बाल्टी को हम छोड़ते हैं तो कहाँ जाता है, नीचे की तरफ जाता है, और जब इसको खींचते हैं तो ये ऊपर की तरफ जाता है। उसी तरह का है कि यहाँ से हॉइस्ट, हॉइस्ट रोप को जब खींचा जाएगा, पुल किया जाएगा तो ये ऊपर की तरफ जाएगा, जब इसे छोड़ा जाएगा, ठीक है, लोअर डाउन किया जाएगा, लोल किया जाएगा तो ये नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है। तो होस्टिंग का काम इसका किससे होता है, होस्ट केबल से होता है, ठीक है, होस्ट रोप से होता है, दोनों ही बोलते हैं इसको, होस्ट केबल या होस्ट रोप, ठीक है। तो कितने तरीके के केबल हो गए रोप सोवेल में? रोप सोवेल में तीन तरीके के केबल होते हैं। फर्स्ट केबल कैसा होता है, ये हमारा हो गया बूम केबल, ठीक है, ये हमारा boom cable. Next hoist cable हो गया हमारा, ठीक है। नेक्स्ट एक ये जो हमारा बकेट होता है वो बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का होता है, ठीक है। बकेट हमारा कैसा होता है, बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का होता है, ठीक है। तो दो रोप के बारे में समझ लिया, first rope boom rope, second rope hoist rope, ठीक है। First boom rope, second hoist rope, third कौन सा रोप है, थर्ड रोप इधर से निकल के आता है, ठीक है, ये नीचे में रहता है। जब इसको हम लोग खींचते हैं तो क्या होता है, ये नीचे से खुल जाता है, ठीक है, नीचे से खुल जाता है, मटेरियल डिस्चार्ज हो जाता है, डंपर के ऊपर मटेरियल डिस्चार्ज हो जाता है। इसे हम कौन सा रोप बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं ट्रिप रोप। कौन सा रोप बोलते हैं, ट्रिप रोप, ठीक है, उसे हम लोग बोलते हैं ट्रिप रोप। ये वाला जो रोप यहाँ से निकल के आया है इसे हम बोल देते हैं थर्ड नंबर का rope trip rope, T R I P trip, T R I P trip, R O P E rope, ठीक है, ट्रिप रोप बोल देते हैं उसे। वो क्या करता है कि नीचे से जब उसे हम खींचते हैं तो नीचे से बॉटम डिस्चार्ज, वो ये वाला खुल जाता है, ठीक है, इस साइड वाला नीचे वाला जो फाटक जैसा होता है वो खुल जाता है, मटेरियल डिस्चार्ज हो जाता है नीचे से, ठीक है। तो तीनों रोप के बारे में हमने हमने समझ लिया, रोप सोवेल का तीन, तीनों रोप के बारे में। फर्स्ट था हमारा बूम रोप था, ठीक है, फर्स्ट हमारा कौन सा था, बूम रोप था। सेकंड कौन सा था, हॉइस्ट रोप था, यहाँ से देखिए हॉइस्ट रोप जा रहा है यहाँ से, ये हमारा हॉइस्ट रोप हो गया। नेक्स्ट कौन सा है, ट्रिप रोप रहता है, यहाँ से आता है और बकेट को खोलता है नीचे से, बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का होता है, इसे हम लोग ट्रिप रोप बोल देते हैं, ठीक है। रोप के बारे में हमने समझ लिया इसका, कौन सा रोप क्या काम करता है ये वाला भी समझ लिया, ठीक है। अब इसमें एक बहुत खास फंक्शन होता है, एक सैडल ब्लॉक और सिपर शाफ्ट, ठीक है, S A double D L E saddle block, saddle block, saddle block आपको यहाँ दिख भी नहीं रहा होगा सही से, ये वाला, ठीक, ये यहाँ पे जो पकड़े हुए है इसको, ये वाला यहाँ, यहाँ पे दिख नहीं रहा, नेक्स्ट स्लाइड में देख लेते हैं।
ये देखिए। यहाँ साफ साफ दिख रहा है, एकदम रियलिस्टिक फिगर है यहाँ पे। ये हमारा बूम पुल्ली दिख रहा है साफ साफ, ठीक है, बूम पुल्ली दिख रहा है। और ये हमारा बूम केबल दिख रहा है, ठीक है, बी सी बूम केबल कर देते हैं इसे हम, बूम केबल, ठीक है, बूम केबल हो गया। नेक्स्ट है ये हमारा, ये हमारा बूम पुल्ली हो गया, बूम पुल्ली। नेक्स्ट ये हमारा हॉइस्ट रोप हो गया, देखिए बकेट से कनेक्टेड है और कहाँ से पास हो रहा है, बूम पुल्ली से पास हो रहा है, कहाँ से जा रहा है देखिए, बूम पुल्ली से पास होकर ये यहाँ से निकल रहा है, ठीक है। ये हमारा कौन सा रोप हो गया, ये हमारा हॉइस्ट रोप हो गया, ये रियल डायग्राम है, ठीक है, हॉइस्ट रोप हो गया, बूम पुल्ली हो गया, बूम केबल हो गया, हॉइस्ट रोप हो गया। ट्रिप रोप यहाँ भी नहीं दिख रहा, ठीक है, ट्रिप रोप अब कहीं दिखेगा उसे हम देख लेंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट जो इसका लेना चाहते हैं ले लीजिए, ठीक है। तो हम, हम, हम इस फिगर्स के माध्यम से समझना चाह रहे थे सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक, ठीक है, सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक समझना चाह रहे थे इसके माध्यम से। फिर इसका वीडियो हम देखेंगे तो और अच्छा से क्लियर हो जाएगा, पहले हम थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं, उसके बाद वीडियो देखेंगे इसका। ये जो हमारा ब्लॉक है, ठीक है, ये कैसा ब्लॉक है, ऐसा है, ठीक है, फिर कैसा बना हुआ, ऐसा बना हुआ, फिर नीचे ऐसा है, फिर ऐसा है, फिर ऐसा, ठीक है। ये जो हमारा ब्लॉक है इसे हम बोलते हैं सैडल ब्लॉक, ठीक है। ये वाला ब्लॉक देखिए, ठीक है, ये जो ब्लॉक बना हुआ है ये हमारा सैडल ब्लॉक है, ठीक है। Spelling S A double D L E saddle, ठीक है, S A double D L E saddle B L O C K block, ठीक है, सैडल ब्लॉक आयरन का पीस है, ठीक है। हम बात कर रहे थे सैडल ब्लॉक और सिपर शाफ्ट के बारे में। तो सैडल ब्लॉक को आपको दिखा गया था, दिखाया गया था फिगर में कौन सा है, ये जो ब्लॉक बना हुआ है इसे हम लोग सैडल ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है, इसे सैडल ब्लॉक बोलते हैं। इसका अंदर एक शाफ्ट जैसा है, ठीक है, गोल सा है, देखिए यहाँ पर, इसे हम लोग सिपर शाफ्ट बोलते हैं, ठीक है, गोल सा जो है उसे सिपर शाफ्ट बोलते हैं। तो इसको हम लिख देते हैं यहाँ पे एस एच I red से लिखते हैं, S H I double P E R shipper, S H A F T shaft, ठीक है, सिपर शाफ्ट है। और ये जो हमारा है इसे ब्लू से लिख देते हैं, ये हमारा सैडल ब्लॉक। दोनों अरेंजमेंट देख लीजिए, साथ में रह के काम करता है, किस तरीके से काम करता है हम देखते हैं इसे, ठीक है। तो सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक, ठीक है, सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक का काम क्या है, ये क्या करता है कि ये जो डिपर स्टिक है, ठीक है, ये जो डिपर स्टिक है, ये जो हमारा डीपर स्टिक है, ये जो हमारा डीपर स्टिक है, ये डीपर से कनेक्टेड है स्टिक, इसे हम लोग बोलते हैं डीपर स्टिक, ठीक है। ये डीपर स्टिक को क्या करता है कि ये मूव करने का मदद करता है, किधर में, पीछे जाएगा तो पीछे, आगे जाएगा तो आगे की तरफ, ठीक है, आगे और पीछे मूव करने में मदद करता है, ठीक है। जब ये क्राउडिंग फोर्स लगा रहा होगा तब क्या करेगा, आगे की तरफ जाएगा, ठीक है। जब ये क्राउडिंग फोर्स लगा रहा होगा तब ये आगे की तरफ जाएगा, जब ये रिट्रैक्टिंग कर रहा होगा तब ये पीछे की तरफ आएगा। जब ये अपना बकेट को भर लेगा, फील हो जाएगा, तो पीछे की तरफ खींचेगा, तो रिट्रैक्ट करेगा उस समय, ठीक है। और उसके बाद जब ये डिस्चार्ज करता है लोड डंपर के ऊपर, उस समय भी यूज करता है सैडल ब्लॉक और सिपर शाफ्ट का, ठीक है। तो लोडिंग के समय सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक का यूज करता है। अब किस तरह से करता है, मतलब कि क्या करता है सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक क्या करता है, ये सिपर शाफ्ट के ऊपर माउंटेड होता है, ठीक है, ये वाला माउंट होता है। तो सिपर शाफ्ट जब घूमता है इस साइड में तो क्या होता है, ये जो हमारा डीपर स्टिक है वो इस साइड में मूव करेगा, ठीक है। जब सिपर शाफ्ट हमारा मूव करेगा इस डायरेक्शन में तो ये किस साइड मूव करेगा, ये इस साइड मूव करेगा, ठीक है। और सैडल ब्लॉक क्या करता है, डीपर स्टिक को पकड़ के रखता है, ठीक है, होल्ड करके रखता है। आप लोगों को साफ साफ दिख रहा होगा यहाँ पर सैडल ब्लॉक होल्ड किए हुए है डीपर स्टिक को, ठीक है, दोनों साइड से दो फाड़ हुआ है इसका, देखिए यहाँ पे ये इस साइड से पार हुआ, बूम का इस साइड से पास हुआ है, बूम का उस साइड से पास हुआ है, दोनों साइड ही सैडल ब्लॉक लगा हुआ है और बीच में क्या है कि सिपर शाफ्ट है, ठीक है, सिपर शाफ्ट के ऊपर माउंटेड है ये और मूवमेंट में हेल्प हेल्प कर रहा है। सिपर शाफ्ट जब इस साइड में मूव कर रहा है, ठीक है, क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, तो ये पीछे की तरफ जा रहा है, ठीक है। जब ये क्लॉकवाइज मूव कर रहा है तो कहाँ जा रहा है, पीछे की तरफ जा रहा है। जब ये एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है तो ये आगे की तरफ जा रहा है, ठीक है, जाहिर सी बात है, दिख रहा होगा आप लोग को। तो सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक आप देख लिए कि ये दोनों अरेंजमेंट क्या करता है, डीपर स्टिक को आगे और पीछे मूव करने में मदद करता है, ठीक है। डीपर स्टिक ये जो है ये इसे क्या करता है, ये मूव करने में मदद करता है। डीपर स्टिक कहाँ मूव करता है, आगे और पीछे जब मूव करता है तो उसे मदद कौन करता है, उसका उसका मदद करता है सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक। दोनों ही अरेंजमेंट हमने यहाँ पे अच्छी तरीके से देख लिया, ठीक है। और एक पार्ट यहाँ देखिए ए फ्रेम से निकला हुआ है, जो जो हमारा बूम केबल होता है, जो बूम को कंट्रोल करता है, वो ए फ्रेम से निकला हुआ है, ठीक है। हम्म, तो जो बूम केबल है वो हमारा निकला हुआ है ए फ्रेम से, देखिए ए फ्रेम से कनेक्टेड है, इसे हम लोग ए फ्रेम बोलते हैं, ठीक है, ए फ्रेम। तो कहीं पार्ट्स का नाम अगर आता है कि सिपर शाफ्ट या सैडल ब्लॉक किस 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 एक्सकावेटर से या फिर किस सॉवेल से बिलोंग करता है, तो वहां ऑप्शन में रहेगा बैकहो, बैकहो रहेगा, या फिर हाइड्रोलिक डीपर शॉवेल रहेगा, हाइड्रोलिक बैको शॉवेल रहेगा और रोप शॉवेल रहेगा ऑप्शन में। डी में नन अगर दे दिया जाता है तो आप ऑप्शन क्या मार्क आएँगे, ऑप्शन नंबर सी मार्क आएँगे, रोप शॉवेल। ठीक है, तो रोप शॉवेल में क्या रहता है, सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक दोनों ही कॉम्बिनेशन रहता है। वो किस, वो उसका काम क्या है, उसका काम है डीपर स्टिक को, डीपर स्टिक को आगे या पीछे मूव करना। ठीक है, आगे और पीछे जो मूव करता है वो डीपर स्टिक के वजह से ही करता है, क्योंकि सैडल ब्लॉक उसे पकड़ के रखता है और सिपर शाफ्ट के ऊपर वो माउंटेड होता है, जिसके वजह से सिपर शाफ्ट जब एंटी क्लॉकवाइज घूमता है तो वो आगे की तरफ जाता है, क्लॉकवाइज घूमता है तो पीछे की तरफ जाता है। ठीक है, ये हमने अच्छी तरीके से समझ लिया। ठीक है, और कुछ हम इसमें देख लेंगे, उसके बाद वीडियो की तरफ चलेंगे। ठीक है, तो ट्रिप रोप का काम भी हमने देख लिया कि ट्रिप रोप का काम क्या है, वो डिस्चार्ज करता है, बॉटम डिस्चार्ज, तो वो ट्रिप रोप को ऑपरेट करता है, नीचे से बकेट खुल जाता है। ठीक है, ये हमने समझ लिया। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं और कुछ है और क्या है। ठीक है, ये देखिए एक टाइप का और है, ये क्या टाइप का है, ये है हमारा, ये देखिए उसमें क्या था, उसमें sipper shaft saddle saddle block था। इसमें देखिए सिपर शाफ्ट और सैडल ब्लॉक कहीं नहीं दिख रहा है। ठीक है, यहाँ पर सिंपली क्या किया, बीच में एक पुली लगा दिया। ठीक है, बीच में एक पुली लगा दिया। अब पुली क्या होगा कि ये जब घूमेगी एंटी क्लॉकवाइज तो ये पीछे जाएगा। ठीक है, जब ये एंटी क्लॉकवाइज इस तरह घूमेगा, ठीक है, इस तरह घूमेगा तो ये पीछे की तरफ जाएगा। जब ये मूव करेगी, क्लॉकवाइज मूव करेगी इस साइड में, ठीक है, तब ये आगे की तरफ जाएगा। ठीक है, तो पुली के माध्यम से यहाँ पर काम किया जा रहा है। ठीक है, पुली के माध्यम से यहाँ पर काम किया जा रहा है कि डीपर स्टिक को मूव मूव करवाने का काम आगे और पीछे जो डीपर स्टिक मूव कर रहा है वो किसके वजह से कर रहा है, यहाँ पर बीच में जो पुली है पुली के ऊपर माउंट कर दिया गया, पुली जब घूम रहा है तो ये आगे और पीछे मूव कर रहा है। ठीक है, समझ में आ गया आप लोग को। तो टाइप्स हैं, अलग अलग टाइप्स हैं। ठीक है, यहाँ पर पुली को लगा दिया गया और वहाँ पर क्या था, वहाँ पर दो डीपर स्टिक बीच में फटा हुआ था, इसे और इसे दो दो था, यहाँ पर फटा हुआ क्या है, यहाँ पर फटा हुआ यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बूम है, देखिए अलग अलग है। ठीक है, ये बूम, ये बूम के बीच में स्पेसिंग है तभी ना डीपर स्टिक जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर बूम दो, दो हो गया, यहाँ पे बीच में गैप है इसका। ठीक है, दो पुलीज भी है, एक पुली यहाँ एक पुली यहाँ, तो अलग अलग अरेंजमेंट है, लेकिन काम सेम है कि डीपर स्टिक को आगे पीछे मूव करवाने के लिए यहाँ पर पुली को लगा दिया गया है और वहाँ पर सैडल ब्लॉक और सिपर सिपर शाफ्ट है। तो अलग अलग तरीके के रोप शोवेल आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन जो मैकेनिज्म है इसका कि ए फ्रेम है ये, ठीक है, ए फ्रेम है, यहाँ भी देखिए बूम है, ठीक है, बूम बूम केबल है, बूम केबल को पकड़ने के लिए ये जो बूम है, बूम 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 को पकड़ने के लिए बूम केबल है यहाँ पे, ठीक है, और हॉइस्ट रोप पास हो रहा है, ठीक है, हॉइस्ट रोप कहाँ से पास हो रहा है, यहाँ से हॉइस्ट रोप पास होकर बूम से जा रहा है और इसे पकड़े हुआ है। ये हॉइस्ट रोप है और नीचे से ट्रिप वाला है, ये नीचे से बॉटम डिस्चार्जिंग है, यहाँ से निकल के ये यहाँ से जाता है ट्रिप रोप। ठीक है, तो वीडियो के माध्यम से आप समझ लेंगे। तो चलिए अब हम वीडियो को देख लेते हैं। ठीक है, सारे स्लाइड खत्म हो गए? हाँ खत्म हो गए। ठीक है, चलिए तो हम देख लेते हैं रोप शोवेल किस तरीके से काम करता है। ठीक है, तो वीडियो के माध्यम से आप देखिए, ये फिर से स्विंग करके और बकेट, बकेट जो इसका था वो क्या, वो क्या हुआ कि बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का था। ठीक है, ट्रिप रोप आप यहाँ पे अच्छी तरीके से देख पाइएगा। ठीक है, ये हमारा देखिए, ये जो हमारा है ये हमारा ट्रिप रोप है। ठीक है, ट्रिप रोप ऑपरेट होते ही क्या हुआ कि बकेट नीचे से खुल गया। ठीक है, बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का है, खुलने के बाद क्या हुआ, ये डिस्चार्ज कर दिया डंपर के ऊपर। ठीक है, और यहाँ आप देख सकते हैं ये हमारा सिपर शाफ्ट किस तरीके से मूव करेगा, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज मूव करेगा। ठीक है, आप अच्छी तरीके से देखिएगा उसे। और ये जो हमारा है ये हमारा सैडल ब्लॉक है। ठीक है, ये जो हमारा है ये हमारा सैडल ब्लॉक है और सैडल ब्लॉक और सिपर शाफ्ट दोनों ही किस तरीके से अरेंजमेंट करता है आप अच्छे से ध्यान से देखिएगा वीडियो में। ठीक है, ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फिर से देखिए क्राउडिंग के लिए चला गया, बकेट फील हो रहा है by the action of crowding. Fill करने के बाद होस्ट किया, स्विंग भी किया, डंपिंग पोजीशन पर आके डिस्चार्ज कर दिया। ऑपरेट किया अपना रोप, ट्रिप रोप ऑपरेट किया, डिस्चार्ज। अब डिपर स्टिक देखिए किस तरीके से आगे जा रहा है। ठीक है, फिर से एक बार देखिए डिपर स्टिक अब इस बार देखिएगा किस तरीके से जाता है आगे। एट the same time क्या होता है, जब वो आगे की तरफ जाता है तो सिपर शाफ्ट मूव करता है। ठीक है, एक चीज़ और देखिए, ये हमारा इलेक्ट्रिक ऑपरेटेड है। ठीक है, मैक्सिमम जो आपको रोप शोवेल मिलेगा वो, वो इलेक्ट्रिक ऑपरेटेड ही होता है। ठीक है, यहाँ से देखिए इसका केबल पास हुआ है। ठीक है, केबल पास होकर यहाँ पर रील है। ठीक है, रील अपने आप, यहाँ पर केबल मैन का कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, no requirement of cable man. ठीक है, केबल मैन का जहाँ पर रिक्वायरमेंट रहेगा वो भी आपको दिखाया जाएगा, लेकिन यहाँ पर केबल मैन का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है, ये यहाँ पर खुद, खुद से अनफोल्ड हो जाएगा और फिर खुद से रिट्रैक्ट भी हो जाएगा, मतलब खुद से अनफोल्ड होगा, निकलेगा और फिर से समेटा भी जाएगा खुद से खुद ही। ठीक है, <clears throat> ये रील है यहाँ पे, केबल रील है। ठीक है, ये लोडिंग लेने के बाद डंपर चला गया और जो हमारा रोप शोवेल है वो आइडियल हो गया। फिर से एक बार चलिए हम देख लेते हैं। ठीक है, एक बार फिर अच्छी तरीके से आप देखिएगा गौर से।
Bucket filling by crowding action, hoisting, then swinging, then discharging on the dumper by operating the trip cable. ठीक है, देखिए किस तरीके से मूव कर रहा है सिपर साहब। Again going back to the cutting point, that is bucket filling. इसका साइकिल कंप्लीट होता है, नेक्स्ट साइकिल में आ गया ये फिर। ठीक है, तो आप लोगों ने ये जो हमारा <clears throat> ये जो हमारा रोप शोवेल था, ये वर्किंग, वर्किंग मैकेनिज्म आप इसका अच्छी तरीके से समझ गए। ठीक है, नेक्स्ट हम दूसरे टाइप के रोप शोवेल पे चलते हैं। ठीक है, उसका भी वर्किंग मैकेनिज्म हम अच्छी तरीके से देखेंगे। ठीक है, ठीक है, तो ये हमारा है नेक्स्ट टाइप का रोप शोवेल, जो कि इलेक्ट्रिसिटी से ये भी चल रहा है, और इसमें हमारा रील कुछ नहीं है, इसमें केबल मैन होता है। ठीक है, ताकि केबल दब ना जाए क्रोलर ट्रैक से, तो उसके लिए क्या होता है कि केबल मैन यहाँ पर अपॉइंटेड होता है। ठीक है, जो कि केबल को बचाता है, ठीक है, क्रश होने से बचाता है। यहाँ पर देखिए अच्छी तरीके से मैकेनिज्म को देख के समझिए किस तरीके से यहाँ पर भी काम हो रहा है। ठीक है, <clears throat> स्विंग करके ये देखिए दिखा रहा है यहाँ पर केबल के माध्यम से, <clears throat> केबल के माध्यम से इसे <clears throat> बिजली मिल रही है। और मैक्सिमम जो हमारा, अ, रोप शोवेल होता है वो इलेक्ट्रिसिटी से ही चलता है, क्योंकि ये बहुत ही लार्ज होता है। <clears throat> ये देखिए केबल मैन है। ठीक है, ये हमारा केबल मैन है, केबल मैन बैठा हुआ आराम से, ये देख रहा है कि कहीं भी क्रस वरस कुछ ऐसा, अ, तार मेरा ना हो जाए। ठीक है, ये हमारा केबल मैन है। पिछले वाले में केबल मैन नहीं था, वहाँ रील दिया गया था, वो अपने आप से रिट-, अ, अनफोल्ड और रिट्रैक्ट हो रहा था, समेटा जा रहा था। ठीक, ठीक है, यहाँ पर भी ये क्या कर रहा है, क्राउडिंग एक्शन से कोयले को लोड कर रहा है। लोड करने के बाद होस्ट करता है, होस्ट करने के बाद स्विंग करता है, और ये देखिए लोड कर रहा है क्राउडिंग एक्शन से। ठीक है, फिर स्विंग कर रहा है, होस्ट किया और अपने, अ, डिस्चार्ज पॉइंट पे जाके by operating the trip rope discharge कर दिया। ठीक है, देखिए डिस्चार्ज करके फिर से back to the cutting point. ठीक है, इस तरीके से इसका साइकिल पूरा होता है।
फिर से अपना ये कटिंग एक्शन में चला गया। ठीक है, ध्यान से देखिए इसे, समझ में सब कुछ आएगी आपको। देखिए जूम जूम कर दिया गया, थोड़ा अच्छा से देखिए किस तरीके से ये काम कर रहा है। क्राउडिंग एक्शन से कोयले को लोड कर रहा है बकेट में, देन होस्ट किया, स्विंग किया, discharging to the discharge point on the dump. ठीक है, पूरा हो गया इसका लोड, डंपर निकल गया इसका। ठीक है, ये कंडीशन, अब इसके पास कोई भी डंपर नहीं है, इस कंडीशन को क्या बोलेंगे, आइडल कंडीशन। ठीक है, तो कभी भी तो कभी भी क्या होगा कि हमारा आइडल कंडीशन नहीं रहना चाहिए। ठीक है, कभी भी आइडल कंडीशन नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आप अगर प्राइवेट में काम कर रहे हैं तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर रहेगा, प्रोजेक्ट मैनेजर रहेगा बहुत डांट फटकार लगाएगा। ठीक है, वो जो वो जो वो जो डंपर खड़ा है साइड में वो बीडी है, ब्रेकडाउन है वो। ठीक है, वर्ड बीडी बहुत ज़्यादा यूज होता है वो ओपन कास्ट में, ये ब्रेकडाउन है। ठीक है, ये हमारी कंडीशन आइडल की कंडीशन। तो ये जो ये जो कंडीशन अभी हो गई है, ये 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 वाली कंडीशन क्या है, ये आइडल की कंडीशन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कोई भी डंपर नहीं है। ठीक है, तो जब कभी भी ऐसा सिचुएशन आ जाए कि डंपर यहाँ पे नहीं है तो वो कंडीशन हमारे आइडल हो जाती है। और, और अब इसी समय में क्या होगा कि प्रोजेक्ट मैनेजर आपका अगर आ गया यहाँ पे देखने के लिए, ठीक है, तो वो देखेगा कि मशीन यहाँ पर खाली है, क्यों खाली है, कितना डंपर अलॉट किया गया है इसको। ठीक है, तो तरह तरह की बातें हो जाती है, वैलिड रीजन नहीं मिलने पर डांट फटकार मिलेगी आपको। ठीक है, तो कोशिश हमेशा किया जाए कि कभी भी मशीन हमारा आइडल ना रहे, आपके शिफ्ट में कभी भी मशीन आइडल ना रहे, तो आपको गुड सुपरवाइजर, माइनिंग सरदार, ओवरमैन जो भी यहाँ पर डिप्यूटेड है, अच्छा माना जाता है। ठीक है, चलिए फिर आगे की ओर बढ़ते हैं और क्वेश्चंस वगैरह इससे हम लोग डील करते हैं। ठीक है, क्या क्वेश्चन है कि which rope when operated opens the bucket of rope shovel. ठीक है, विच रोप व्हेन ऑपरेटेड, कौन सा रोप जब ऑपरेट किया जाता है ओपन कर देता है बकेट ऑफ रोप शोवेल। ठीक है, बकेट जो रोप शोवेल का बकेट उसको कौन खोलता है, कौन सा रोप खोलता है, विच रोप, तो ट्रिप रोप उसे हम बोलते हैं। कौन सा रोप बोलते हैं, ट्रिप रोप बोलते हैं। ठीक है, ट्रिप रोप को ऑपरेट करते हैं तो ट्रिप रोप खुल जाता है। ठीक है, ट्रिप रोप को ऑपरेट, ऑपरेट करते हैं तो बकेट हमारा खुल जाता है और फिर क्या होता है कि वो जो मटेरियल होता है वो डिस्चार्ज कर देता है।
ठीक है, और सारा ही चीज है यहाँ पर। डंप रोप, डंप रोप कहाँ पे होता है, DRAGLINE में होता है, ठीक है। DRAGLINE में ही ये सेम जो फीचर जो यहाँ पर आपका रोप शोवेल के साथ है, ये डंप रोप क्या करता है, वो DRAGLINE में यूज होता है, ठीक है। DRAGLINE भी यही होता है कि जब उसे खींचा जाता है डंप रोप को तो वो मटेरियल को डंप कर देता है, ठीक है। हम उसे आगे आगे में देखेंगे। ट्रिप रोप तो हम समझ गए कि ये हमारा किसमें होता है, ये हमारा होता है रोप शोवेल में। ड्रैग रोप क्या होता है, ड्रैग रोप का काम क्या होता है, ड्रैग रोप का काम होता है, ये भी हमारा रहता है DRAGLINE में रहता है, ठीक है। ड्रैग ड्रैग रोप रहता है DRAGLINE में, और सेम वो बैकहो की तरह होता है बकेट उसका, ठीक है। और वो भी क्या करता है कि पुल करके खींचता है, तो उसको एक जगह में हम उसका जो बकेट को मारते हैं, ठीक है, फोर्स लगा देते हैं वहाँ से, और उसके बाद उसको खींचते हैं, ड्रैगिंग करते हैं, क्योंकि उसमें डीपर स्टिक नहीं होता। हम उसे समझेंगे आगे, आगे में समझेंगे, अच्छी तरीके से समझेंगे। हॉइस्ट रोप तो हमारा इसमें ही होता है, ठीक है, हॉइस्ट रोप हमारा दोनों में ही होता है, हॉइस्ट रोप हमारा DRAGLINE में भी होता है और बकेट व्हील एक्सकवेट, बकेट व्हील बोल रहा हूँ, और इसमें रोप शोवेल में होता है, ठीक है। हॉइस्ट क्या करता है कि जो बकेट को ऊपर और नीचे करता है वो हॉइस्ट रोप के माध्यम से किया जाता है, ठीक है। तो इसमें जो आंसर था वो ट्रिप रोप सही था, उसी से हमारा बकेट खुलता है, बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का बकेट होता है वो खुलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which among the following is a part of, which among the following is a part of rope shovel, ठीक है। रोप शोवेल का कौन सा पार्ट है इसमें, तो सैडल ब्लॉक के बारे में आपको बताया गया, तो सैडल ब्लॉक तो पार्ट है ही। सिपर शाफ्ट के बारे में बताया गया, सिपर शाफ्ट भी पार्ट है। ड्रैग पुली, ड्रैग पुली बोल के तो ऐसा कुछ है नहीं, ठीक है। तो बोथ ए एंड बी, ठीक है, both A and B are correct, ठीक है। यहाँ पर बूम पुली हो जाता तो वो भी उसका पार्ट हो जाता रोप, रोप शोवेल का, तो अभी तो अभी फिलहाल आंसर है both A and B. Drag pulley बोल के कुछ नहीं होता, ठीक है, बूम पुली होता है। क्वेश्चन नंबर टू क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following has a bottom discharging bucket, ठीक है, किस किस के पास बॉटम डिस्चार्जिंग बकेट होती है, किस किस के पास बॉटम डिस्चार्जिंग बकेट होती है, ठीक है, देख लेते हैं यहाँ किस किस के पास है। रोप शोवेल के पास तो थी ही, डायग्राम में हमने देखा था ट्रिप रोप ओपन करके बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का बकेट था उसमें, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा था, हाइड्रोलिक शोवेल, ठीक है, यहाँ हाइड्रोलिक शोवेल लिखा गया है, यहाँ पर शायद छूट गया है, यहाँ हाइड्रोलिक डीपर शोवेल कर दीजिए, ठीक है, इसे इसे आप हाइड्रोलिक डीपर शोवेल कर दीजिएगा, ये इसका हम करेक्शन करवा देंगे, लेकिन फिलहाल आप भी यहाँ पे देख लीजिए हाइड्रोलिक डीपर शोवेल हो जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रोलिक डीपर शोवेल हमारा क्राउडिंग नेचर का होता है, ठीक है, और उसका भी आप देखे थे जब वीडियो था तो उसका भी बकेट बॉटम डिस्चार्जिंग टाइप से था, ठीक है, कैसे उसका बकेट खुल रहा था, वो जो हाइड्रोलिक सिलेंडर्स था उसी का माध्यम से खुल रहा था, ठीक है। और बैकहो शोवेल, बैकहो शोवेल तो हमारा उसमें उसका तो ऐसे ही बकेट नीचे रहता है, इक्विपमेंट की तरफ रहता है, तो उसमें ओपनिंग और क्लोजिंग का कुछ भी जरूरत नहीं है, वो डायरेक्टली ही डंप कर देता है, ठीक है, तो उसका बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का नहीं रहता है। तो किस किस का बॉटम डिस्चार्जिंग नेचर का रहता है, तो वो हमारा हो गया रोप शोवेल का और हाइड्रोलिक डीपर शोवेल का, ठीक है। तो आंसर हमारा हो गया option number D, both A and B, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे सारे ही क्वेश्चन हमने किए, ठीक है। बैकहो, बैकहो शोवेल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे वो भी हमने देखा और उसका फिगर भी देख लिया है। एक शोवेल पूरी तरीके से खत्म हो गया। अब हम DRAGLINE की तरफ जाएंगे, उससे पहले हम थोड़ा सा ये कंट्रोल वाल्व का थोड़ा सा समझ लेते हैं, ठीक है। कंट्रोल वाल्व का ये देखिए कंट्रोल वाल्व है, तो ये क्या कर रहा है, ये पंप है आपका, ठीक है, पंप है, पंप टैंक से खींचता है हाइड्रोलिक, और लीवर है हाथ में, ठीक है। तो लीवर क्या करता है कि ऊपर से देखिए यहाँ से डिस्कनेक्ट करके रखा है, ऊपर से भी डिस्कनेक्ट है, नीचे से भी डिस्कनेक्ट है। अब ये क्या होगा कि ऊपर की तरफ अगर इसे दबाना है, ठीक है, ये बूम को नीचे नीचे लेके जाना है, तब क्या करेगा ये इसके साथ कनेक्ट, अब यहाँ पर सिर्फ आपको बूम का ही दिखाया गया है, ठीक है, नहीं यहाँ आपको दिखाया जा रहा है इसका डीपर स्टिक का दिखा रहा है, डीपर स्टिक का ये सिलेंडर डीपर स्टिक का, ठीक है। तो डीपर स्टिक को यहाँ पर ये, ये वाला अगर ऑपरेट करेगा तो ये क्या होगा, डीपर स्टिक नीचे की तरफ जाएगी, ठीक है, और ये नीचे वाला और ये वाला अगर ऑपरेट अगर करेगा तो ये पुश करेगा ऊपर की तरफ, तो डीपर स्टिक ऊपर की तरफ उठेगी। तो यहाँ कंट्रोल वाल्व में आपको दिख रहा है कि दो तरह के यहाँ पर सर्किट है, ऊपर वाला के साथ अगर जाएगा, ठीक है, ऊपर के साथ अगर ज्वाइन हो जाएगा, ये जो प्रेशर आ रहा है पंप से जो प्रेशर आ रहा है, ये लाल वाला फुल प्रेशर में आ रहा है, ये प्रेशर का सप्लाई अगर ऊपर से जाएगा तो ये ऊपर से जाके यहाँ से फोर्स लगाएगा, किसको, डीपर स्टिक को लगा देगा फोर्स, ठीक है। ये, ये जो सिलेंडर है, सिलेंडर वाला फोर्स किसमें लगाएगा, डीपर स्टिक को लगाएगा, ये नीचे की तरफ जाएगा। अगर ये नीचे से अगर ऑपरेट, ये वाला अगर मैच करता है नीचे से, तो ये जाके यहाँ फोर्स लगाएगा, तो ये ऊपर की तरफ जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह करके कंट्रोल वाल्व बहुत सारा सर्किट रहता है वहाँ पे, और लीवर भी रहता है, तो लीवर के माध्यम से ऊपर नीचे हम इसको करते हैं। और हमारा जो पंप होता है, पंप, पंप क्या करता है, प्रेशर क्रिएट करता है, हाइड्रोलिक में फुल प्रेशर होता, मतलब कि प्रेशर होता है पूरा, और जहां पर उसे भेजना है वो कंट्रोल वाल्व संभालता है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें तो पहले भी आपको समझ में आ गई थी, यहाँ पर सिर्फ दिखाने के लिए इसको रखे थे, ठीक है। तो, तो हमारा सोवेल से सारा कुछ क्लियर हो चुका है, ठीक है। सोवेल से हमने सब कुछ ही तकरीबन सब कुछ ही देख लिया है, ठीक है, कुछ भी अब बचा नहीं है सोवेल में। सोवेल में सारे ही हमने क्वेश्चंस वगैरह देख लिए, वर्किंग, वर्किंग मैकेनिज्म देखा, ठीक है। थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं क्या क्या इसमें देखे थे, ठीक है। पार्ट्स का नाम देखे थे, ये कौन सा सोवेल है, ये आपका बैकहो सोवेल है, ठीक है। कितने तरह के सोवेल होते हैं, hydraulic dipper shovel, hydraulic backhoe shovel और रोप सोवेल, ठीक है। तीनों के बारे में ही हमने अच्छी तरीके से समझ लिया। हाइड्रोलिक डिपर सोवेल को भी देखा, वीडियो के माध्यम से देखा, क्राउडिंग नेचर का था, ठीक है। हाइड्रोलिक बैकहो सोवेल देखा, वीडियो के माध्यम से देखा, जब टॉप सॉइल का लोडिंग चल रहा था, ठीक है, दो दूर में अपना बकेट मार रहा था और खींच के ला रहा था और लोडिंग कर रहा था, ठीक है। तो उसमें हम लोग ड्रैग फोर्स का यूज करते हैं और हाइड्रोलिक डिपर सोवेल में क्राउड फोर्स का, ठीक है। नेक्स्ट हमने किसको, किसको देखा, नेक्स्ट में हमने देखा रोप सोवेल को देखा। रोप सोवेल क्या कर रहा था, उसका जो बूम का मैकेनिज्म था, जो डीपर स्टिक का मैकेनिज्म था और बकेट का मैकेनिज्म था, तीनों मैकेनिज्म किससे कंट्रोल हो रहा था, रोप से कंट्रोल हो रहा था, ठीक है, रोप से कंट्रोल हो रहा था। डीपर स्टिक में और एक मैकेनिज्म लगा हुआ था, क्या था, सैडल ब्लॉक और सिपर शाफ्ट, जिसके मदद से डीपर स्टिक आगे और पीछे की तरफ जा रहा था। ये हमने वीडियो के माध्यम से भी देख लिया। ट्रिप रोप का मैकेनिज्म भी देखा कि ट्रिप रोप को ऑपरेट करके बकेट हमारा खुल जा रहा था, जिसके माध्यम से जो बकेट है वो बॉटम डिस्चार्जिंग के माध्यम से वो क्या कर रहा था, डंपर के ऊपर मटेरियल को डिस्चार्ज करता रहा था। तो सारी चीजों को हमने अच्छी तरीके से देखा, ठीक है। सारी चीजें आपको लिख भी दी गई थी हिंदी इंग्लिश में करके यहाँ पे। ये देखिए, ये जो लोडिंग स्टाइल है, ये, ये जो लोडिंग स्टाइल है जो हम आपको थोड़ा सा बता रहे थे, ठीक है, ये जो हम बता रहे थे कि जब भी क्या होगा कि डंपर का हाइट ज़्यादा रहेगा और शोवेल का हाइट कम रहेगा तो एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा खराब रहेगी। ठीक है, यहाँ पर देखिए किस तरह का लोडिंग स्टाइल है इसका। यहाँ पर डंपर का हाइट इसका बहुत ज़्यादा है, ठीक है, और जो सोवेल का हाइट है विथ रिस्पेक्ट टू डंपर बहुत ज़्यादा कम है, तो जो ऑपरेटर होगा, ऑपरेटर का सीट यहाँ पे, ठीक है, ऑपरेटर का सीट यहाँ पे है, तो इसको अच्छा से दिखता ही नहीं है, ठीक है, कि किस तरह से कितना लोडिंग करना है, बकेट हमारा पूरा फुल, बकेट बोल रहा हूँ, बॉडी जो डंपर का है वो पूरा फुल हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो एफिशिएंसी इस केस में डिक्रीज्ड है, ठीक है, एफिशिएंसी खराब है, इसमें टाइम टेकिंग ज़्यादा होगा, लोडिंग में इसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, तो इस तरह का कभी नहीं होना चाहिए कि सोवेल का हाइट हमारा कम हो, ठीक है। यहाँ पर ये क्या, क्या कर सकता था कि इसका हाइट अगर कम है तो ये क्या करता कि अपना एक प्लेटफॉर्म बना लेता, ठीक है, यहाँ पर जमा करके एक प्लेटफॉर्म बना लेता, उसके ऊपर चढ़ जाता ये सोवेल, उसके बाद ये लोडिंग शुरू कर देता, ठीक है। ये यहाँ पर पोल का ही नीचे में नीचे में लेके क्या करता कि ये यहाँ पर प्लेटफॉर्म ले लेता, ठीक है, पोल क्या करता है, ये यहाँ पर सोवेल है इसे, ठीक है, सोवेल ऐसे प्लेटफॉर्म बना के, ठीक है, प्लेटफॉर्म बना के खड़ा हो जाता उसके ऊपर और अच्छी तरीके से लोडिंग कर पाता, तो उसे अच्छी तरीके से दिखता, ठीक है। इस तरह का केस जब भी रहे और, और आप लोग जब भी लोडिंग करवा रहे होंगे तो क्या कीजिएगा कि इसका खास ध्यान दीजिएगा कि जो हाइट है जो हमारा डंपर का और जो हाइट है हमारा सोवेल का, वो हमेशा जो सोवेल का हाइट रहेगा वो हमेशा ज्यादा होना चाहिए डंपर का, तब वो अच्छी तरीके से देख के और कम समय में लोड कर देगा अच्छी तरीके से, ठीक है। यहाँ फिलहाल कोल की लोडिंग चल रही है, ठीक है, तो इसका खास आप ध्यान दें, जब भी फील्ड में आप जाएं तो इसका खास, खास ध्यान दें, नहीं तो टाइम बहुत ज्यादा लगता है और सही से प्रॉपर वे में लोडिंग नहीं होता, कभी यहाँ पे खाली रह जाएगा, ठीक है, कभी इस साइड में खाली रह जाएगा, कभी इस साइड में खाली रह जाएगा, कहीं ना कहीं खाली रह जाता है, फुल, फुल यूजेज नहीं हो पाता है, डंपर का कैपेसिटी का फुल यूज नहीं हो पाता, ठीक है। तो DRAGLINE का हम यहाँ पर पार्ट्स थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। ये DRAGLINE है, ठीक है, सरफेस के ऊपर जनरली हम इसे सरफेस के ऊपर रखते हैं या फिर ऊंचे लेवल में रखते हैं इसे हम, और नीचे से काम होता है। ये किस तरह का होता है, किसके <clears throat> सिमिलर इसे हम बोल सकते हैं, ये हमारा बैकहो का सिमिलर है, ठीक है। किसके सिमिलर है, बैकहो। बैकहो को किसके, किसके साथ कंपैरिजन किया हमने, बैकहो का कंपैरिजन हमने किसके साथ किया था, कुदाल के साथ किया था, ठीक है। कुदाल इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसे, स्पेड, ठीक है। इसके साथ हमने कंपैरिजन किया था बैकहो का, और बैकहो किसके साथ सिमिलर है, DRAGLINE के साथ सिमिलर है। ब-, इसका भी आप बकेट आप देखिए, बकेट ही इसका, इसका किस तरह है, इसका भी बकेट का डायरेक्शन आपका इक्विपमेंट की तरफ है, ठीक है। बकेट का डायरेक्शन किसके तरफ है, इक्विपमेंट की तरफ है। कुदाल का डायरेक्शन या फिर स्पेड का डायरेक्शन किधर होता है, हम ही लोग की तरफ होता है, ठीक है। जब हम उसको चला रहे होते हैं और दूर में उसे मार के हम खींचते हुए लेकर आते हैं माल, उसमें जो मटेरियल होता है उसको भरते हैं, ठीक है। और क्या है इसमें, इसमें क्राउडिंग फोर्स आपका नहीं होता है, ठीक है, ना के बराबर क्राउडिंग फोर्स इसमें। क्यों नहीं है क्राउडिंग फोर्स? क्राउडिंग फोर्स किसे बोलते हैं, पुशिंग फोर्स। पुशिंग के लिए यहाँ पर क्या है, कुछ भी नहीं है। रस्सी क्या कर सकता है, रोप। रोप क्या कर सकता है, धक्का, धक्का दे सकता है? नहीं दे सकता। वो क्या कर सकता है? पुल करता है। रोप क्या कर सकता है? पुल कर सकता है, खींचता है, ठीक है। तो इसमें डीपर स्टिक नहीं है, जो कि यहाँ पर, यहाँ पर देखिए बकेट के साथ क्या होता था, बकेट के साथ हमारा होता था डीपर स्टिक, डीएस बोल रहे हैं, ठीक है। बकेट के साथ हमारा होता था डीपर स्टिक, लेकिन यहाँ यहाँ पर हमारा डीपर स्टिक है नहीं है। हमारा रोप, रोप सोवेल में क्या था, रोप तो था लेकिन उसके साथ डीपर स्टिक कनेक्टेड था, तो वो क्या करता था, क्राउडिंग फोर्स लगा पाता था, धक्का वो दे पाता था। लेकिन इसके साथ देखिए रस्सी लगा हुआ, क्या लगा हुआ है, रस्सी लगा हुआ था। रस्सी धक्का नहीं दे सकता है, रस्सी सिर्फ पुल कर सकता है। तो हम क्या करते हैं, ये जो बकेट है दूर में मारते हैं, ठीक है, दूर में मारते हैं, ऐसे घसीटते हुए लेके आते हैं। तो घसीटना को क्या बोलता है, ड्रैगिंग, ठीक है, घसीटना को क्या बोलते हैं, ड्रैगिंग। तो यहाँ कहीं ना कहीं ड्रैगिंग रोप होगा, ठीक है, ड्रैग रोप होगा। यहाँ पे ड्रैग रोप कहाँ पे है, ड्रैग रोप ये वाला देखिए ड्रैग रोप है, ये इससे क्या करता है, घसीटता है, ठीक है। ये क्या करता है, बकेट को घसीट रहा है, खींच रहा है अपनी तरफ, पुल कर रहा है। ड्रैग मतलब ही पुल होता है, तो खींचता है। तो जब ये बकेट को खींचता है तो इसका बकेट भर जाता है, ठीक है। और कौन कौन सा रोप है इसमें हम देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। हम कल भी इसे, इसे हम देखेंगे, लेकिन आज भी थोड़ा सा ग्लिम्स ले लेते हैं, ठीक है। कौन कौन सा रोप है इसमें, होइस्ट रोप है, ठीक है। होइस्ट रोप कौन सा होइस्ट रोप है, ये वाला होइस्ट रोप है इसका। कौन सा रोप है, होइस्ट। होइस्ट का मतलब क्या आता है, ऊपर और नीचे करना, ठीक है। ऊपर और नीचे करने का काम होता है होइस्ट का, H O I S T hoist, ठीक है। अच्छा से लिख देते हैं इसको, H O I S T hoist, hoist rope है ये, ठीक है। ये वाला जो रोप है हमारा, ये हमारा होइस्ट रोप है, ठीक है। होइस्ट रोप का काम क्या होता है, ऊपर और नीचे करना, किसको, बकेट को, ठीक है। तो ये होइस्ट रोप यहाँ से कनेक्टेड है, ठीक है, यहाँ से, यहाँ से इसका कनेक्शन है। ये कहाँ से गया, ये देखिए यहाँ से, ठीक है। ये जो होइस्ट रोप था इसको हम अच्छा से थोड़ा सा, ठीक है, सब, सब रोप, रोप का पहले हम सर्किट देख लेंगे इसका, ठीक है। ड्रैग रोप तो आप देख लिए कि यहाँ से है, ठीक है। यहाँ फे, फेयर लीड बोल के एक होता है, उसी, उसी से कनेक्टेड रहता है, ठीक है। यहाँ फेयर लीड होता है, इसका नाम है फेयर लीड। आपको ये लेबल डायग्राम में मिल जाएगा, फेयर लीड, ठीक है। इसी से ये रोप कनेक्टेड होती है, ड्रैग रोप, ठीक है। इसका ये रोप का नाम क्या है, ड्रैग रोप। ये कौन सा रोप है, drag, D R E G, drag rope. Drag मतलब होता है खींचना, खींचने वाला रोप है ये, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट कौन सा रोप आ जाता है, नेक्स्ट हमारा आता है ये होइस्ट रोप। होइस्ट रोप के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। मिटाते हैं इसे, ये वीडियो आपको मिल जाएगी, परेशान होने की जरूरत नहीं, वीडियो आपको मिल जाएगी और पीडीएफ आज के आज मिलेगी, ठीक है। ठीक है, तो ये होइस्ट रोप देखिए कहाँ से गया, ये बकेट से कनेक्टेड है, ठीक है। बकेट से कनेक्टेड नहीं रहेगा तो बकेट को उठा पाएगा कैसे और लोअर डाउन कैसे कर पाएगा, तो बकेट से तो कनेक्शन जरूरी है, तो बकेट से इसका कनेक्शन है, ठीक है। कहाँ से पास हुआ है, यहाँ पर कुछ पुली वगैरह होगा, ठीक है। यहाँ से ये पास हो गया, कहाँ से आया है, ये यहाँ जाके यहाँ से ऐसे करके निकला है, ठीक है, यहाँ से यहीं से कहीं से निकला है, ठीक है। तो ये, ये हता दूर से आया है, ठीक है, ये यहाँ से आया है। ए फ्रेम, ए, ए फ्रेम से जो, जो कनेक्टेड है हमारा, वो क्या है, इसे हम बोलते हैं बूम रोप बोलते हैं, ठीक है, बूम रोप। ये मास्ट है एक, ठीक है, मास्ट का यूज हम बताएँगे, इसका मास्ट का यूज तो होता है ड्रिल में, तो यहाँ पर हम क्यों हम कर रहे हैं ये भी हम बताएँगे, ठीक है। तो ये वाला जो रोप है, ये रोप देखिए मास्ट से कनेक्टेड है, पहले ये मास्ट है, ठीक है, उसके बाद कहाँ गया, ए फ्रेम के पास गया। तो आपको क्वेश्चन आता है कि ए फ्रेम कहाँ कहाँ यूज होता है, तो ए फ्रेम हमारा यूज होता है DRAGLINE में, और कहाँ होता है, रोप शॉवेल में होता है, ठीक है। दो जगह यूज आपने देख लिया कि ए फ्रेम का यूज कहाँ कहाँ है, ए फ्रेम का यूज है हमारा रोप शॉवेल में और DRAGLINE में, दोनों ही जगह यूज है, ठीक है। तो ये जो हमारा हुआ रोप, इसे, इस रोप को क्या हम बोलते हैं, ब्लू वाला जो जिससे दिखा रहे हैं इसे हम बोलते हैं बूम रोप, ठीक है, बूम रोप या केबल, ठीक है, बूम रोप या बूम, बूम केबल, ठीक है। बूम रोप या बूम केबल तो हमारा उसमें भी था, रोप, रोप शॉवेल में भी था। होइस्ट रोप हमारा किसमें था, होइस्ट रोप तो हमारा रोप, रोप शॉवेल में भी था। तो कुछ इसका फीचर रोप शॉवेल के साथ मैच करता है और कुछ फीचर बैकहो शॉवेल के साथ मैच करता है, ठीक है। बकेट के केस में बैकहो शॉवेल के साथ और रोप का केस में रोप रोप शॉवेल के साथ मैच करता है रोप का, रोप के केस में, और बकेट के केस में बैकहो शॉवेल के साथ, ठीक है। तो बूम रोप हमने देख लिया और होइस्ट रोप के बारे में देख रहे थे, होइस्ट रोप को रेड से दिखाते हैं, ठीक है। ये जो, ये जो रोप है इसे हम होइस्ट रोप बोलते हैं। होइस्ट रोप देखिए कहाँ से कनेक्शन है, इसका कनेक्शन यहाँ से था, ठीक है, कहीं यहाँ से था कनेक्शन निकल के आता है। और बूम रोप कहाँ से, कहाँ से आता है निकल के, ये आपका ए फ्रेम से निकलता है, ठीक है। ए फ्रेम के जरिए पकड़े हुए रहता है। फिर जब इस बूम का लेंथ कुछ ज्यादा बढ़ जाता है तब हम यहाँ पर एक मास्ट लगा देते हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा सपोर्ट के लिए मास्ट लगा देते हैं और मास्ट का थ्रू इस बूम रोप को पास करवाते हैं ए फ्रेम के पास, तो अच्छी तरीके से ग्रिप करके पकड़े हुए रहता है इसे, ठीक है, कंट्रोल रहता है, स्टेबिलिटी बना के रखता है, ठीक है। तो बूम, बूम रोप के बारे में हमने समझ लिया, होइस्ट रोप के बारे में समझ लिया। होइस्ट रोप क्या करता है, बकेट को ऊपर और नीचे करता है, ठीक है। ड्रैग, ड्रैग रोप क्या करता है, ड्रैग रोप खींचता है इसे, ठीक है। ड्रैग रोप हमने यहाँ से देखा था, ड्रैग रोप फेयर लीड से कनेक्टेड रहता है यहाँ से और ये खींचता है इसे, ठीक है। और एक रोप होता है, इसमें चार रोप होता है, ठीक है। तीन रोप तो देख लिया है हमने, एच से होइस्ट रोप, ठीक है, बी से बूम रोप, ठीक है, और येलो से दिखा देते हैं इसको ड्रैग रोप, डी से ड्रैग रोप, ठीक है। एक रोप और होता है, कौन सा रोप होता है, जो बॉटम डिस्चार्ज करता है बकेट का, यहाँ से डिस्चार्ज करता है, इसके लिए भी रोप होता है एक, उसे हम बोलते हैं डंप रोप, ठीक है। उसे कौन सा रोप बोलते हैं, डंप रोप। ये हमारा ड्रैग रोप है, ठीक है, ड्रैग रोप। डंप रोप कौन सा रोप होता है, डंप रोप देखिए यहाँ से आपको समझ में आएगा, ये जो आपका रोप है ये, ठीक है, ये वाला जो रोप है ये आपका डंप रोप है। इसका, इसका कनेक्शन कहाँ से होता है, ठीक है, इसका, इसका कनेक्शन हम देखते हैं कहाँ से होता है, थोड़ा मिटा देते हैं, उसके बाद अच्छी तरीके से डंप रोप को समझ लेते हैं, ठीक है। तीन रोप तो हमने समझ लिया कहाँ कहाँ से कनेक्शन है, ठीक है, आपको समझ में भी आ रहा होगा कहाँ कहाँ से कनेक्शन है। इसका लेवल डायग्राम आपको मिल जाएगा, उससे भी आप अच्छी तरीके से कोरिलेट कर लीजिएगा।
ठीक है, चलिए तो हम डंप रोप के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। ठीक है, तो तीनों रोप हमने देख लिए थे अच्छा से, और जो लास्टली बचा है वो हमारा है डंप रोप। डंप रोप का देखिए कनेक्शन यहाँ से है, ठीक है, ये कनेक्शन यहाँ से होकर ये ड्रैग रोप के पास, ये ड्रैग योक होता है, ड्रैग योक से निकल के डंप रोप हमारा ये वाला जो स्ट्रक्चर बना हुआ है बकेट के साथ अटैच्ड है ये स्ट्रक्चर, ठीक है, डोम टाइप से स्ट्रक्चर जो है इसी में लगा हुआ होता है। ठीक है, तो जैसे ही क्या होता है कि हमारा डंप रोप लूज होता है, ठीक है, फॉर डिस्चार्जिंग दी मटेरियल, ठीक है, ये हमारा हीप है, देखिए यहाँ पर जब आएगा और डिस्चार्ज करने की कोशिश जब ये जब ये करेगा तो क्या होगा कि ड्रैग रोप लूज होगा, तो ड्रैग रोप लूज करेगा ये, तो ड्रैग रोप जैसे ही लूज करेगा तो ये हमारा डंप रोप भी लूज हो जाएगा। ठीक है, जैसे ही डंप रोप लूज होगा तो जो स्ट्रक्चर ब्लू कलर वाला जो हम दिखाए हैं वो वो यहाँ नीचे की तरफ आ जाएगा इसी करके, ठीक है, और नीचे से ये स्ट्रक्चर क्या होगा कि बॉटम डिस्चार्ज कर देगा, हीप पर जाके बॉटम डिस्चार्ज कर देगा। ठीक है, तो कल जब आपको दिखाई जाएगी, ठीक है, वीडियो के माध्यम से आप, आप जब देखिएगा तो गौर कीजिएगा कि उस समय क्या होगा कि जैसे ही ये हमारा ड्रैग रोप लूज होगा तो क्या होगा कि ये हमारा डंप रोप भी लूज हो जाएगा। ठीक है, डंप रोप लूज होगा, उसके बाद ये जो ब्लू कलर वाला स्ट्रक्चर है वो यहाँ की तरफ आ जाएगा, ठीक है, और ये, ये बॉटम डिस्चार्ज कर देगा, ये टोटल ही लूज हो जाएगा। तो लूज करके ये क्या करेगा, अपना जो मटेरियल इसके अंदर कंटेंट है उसको डिस्चार्ज कर देगा। ठीक है, तो ये हमारा कौन सा रोप है, ये हमारा हो गया डंप रोप। डंप रोप जैसे कि हमारा होता था ट्रिप रोप होता था सो, रोप सोवेल में, उसी तरह हमारा डंप रोप है यहाँ पर DRAGLINE में, ठीक है, ताकि ये हमारा क्या कर सके, बॉटम डिस्चार्ज करे, ठीक है, बॉटम डिस्चार्ज कर सके ये। ठीक है, तो आज हम इसको यहीं तक रहने देते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम अच्छी तरीके से देखेंगे, ये तो हमारा सिर्फ ग्लिम्स था। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम पूरा ही DRAGLINE के बारे में अच्छी तरीके से समझेंगे, उसके बारे में वीडियोस वगैरह सब कुछ ही देखेंगे और सारा ही कंसेप्ट को क्लियर करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो आज के लिए यहीं तक रहने देते हैं। ठीक है, thank you.